Adani Adani Adani, Hindenburg Hindenburg Hindenburg, ये दो नाम सुन सुन के आप लोगों के कान पक गए होंगे, वीडियोस देख देख के आंखों में दर्द हो गया होगा, क्योंकि चल ही रहा है। Adani Group जिस तरह से गिरे जा रहा है उस तरह से निफ्टी पे इंपैक्ट पड़ रहा है, पूरा का पूरा stock market हिला हुआ है। सब तरह के ट्रेडर्स आज की तारीख में चुपचाप बैठे हैं, कोई टच नहीं कर रहा, क्योंकि उनको पता है कि जैसे ही टच करेंगे कुछ नहीं पता कि किस तरह से पैसा कमाया जा सकता है। दिक्कत है क्योंकि अभी we don't know what's going on. But ये हिंडनबर्ग क्या है? ये हिंडनबर्ग जो कि अमेरिका की एक कंपनी है, अमेरिका जो कि दुनिया का सबसे बड़ा कैपिटलिस्ट कंट्री है, हर तरह के बिजनेस को, चाहे वो स्टार्टअप हो चाहे बड़ा एक एंटरप्राइज हो, उन सबको आगे लेके आने की कोशिश करती है। वीसीज बड़े बड़े पैसा लगाते हैं। साथ में ऐसी कुछ कंपनियां भी होती हैं जो कि विसल ब्लोअर का काम करती है, जिनका काम है रिसर्च करना, फिगर आउट करना कि कोई ऐसी कंपनी है जिसका कि कोई ओवर वैल्यूड है, फंडामेंटली वीक है, इसको बताओ, और जैसे ही बताओ और साथ में इसमें शॉर्टिंग कर दो। मतलब इनका खुद का बिजनेस इंटरेस्ट भी होता है, शॉर्टिंग करके अब जब आप स्टॉक का प्राइस गिरता है वहां से पैसा कमाया जा सकता है। उस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके hindenburg research जैसी कंपनियां अच्छा खासा पैसा कमाती है। और ऐसा नहीं है कि Adani Group के साथ कुछ स्पेशल प्यार है इनका, ऐसी पंद्रह सोलह सत्रह कंपनी के साथ ये ऑलरेडी कर चुके हैं, चाहे वो अमेरिका की कंपनी हो चाहे वो चाइना की कंपनी हो, और इस बार इंडिया की पहली कंपनी Adani Group के साथ ये हो रहा है। अब इस क्विक वीडियो में देखने वाले हैं हम कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा चीज़ अनफोल्ड हो रही है और रात में हिंडनबर्ग क्या है, इसका खुद का मुद्दा क्या है, ये क्या कह रहे हैं Adani Group के बारे में कि Adani Group फाइनेंशियल्स को लेके एक पूरा का पूरा भूल भुलैया है, एक मेज़ है, एक चक्रव्यूह है, और किस तरह से इन्होंने एक, एक सिस्टम बना रखा है, इकोसिस्टम बना रखा है जो कि एक्चुअल में कुछ है ही नहीं, खाली है अंदर से, और उनका वर्क और ऑपरेशन किस तरह से काम करता है और जिसके कारण उनका पैसा ऐसा दिखाया जाता है, अंदर कुछ नहीं है दोस्तों, अंदर सब खाली माल है। एज पर हिंडनबर्ग इस क्विक वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे ये सब कैसे हो रहा है। Let's get started. अभी बात शुरू होती है चौबीस जनवरी दो हज़ार तेईस को, मतलब कुछ दिन पहले ही, और तेईस जनवरी तक सब आराम कर रहे थे, stock market बढ़िया चल रहा था। लेकिन अगले ही दिन जब ये रिपोर्ट आती है तो सामने आता है कि भैया ये जो Adani Group है ना, ये अस्सी परसेंट ओवर वैल्यूड है। मतलब जो सौ रुपये दिखाया जा रहा है ना, एक्चुअल में ये बीस रुपया ही है। एक्चुअल में उससे कम अगर मैथ करोगे तो कुछ और वैल्यू निकल सकती है, बट पॉइंट is कि ये एट्टी परसेंट ओवर वैल्यूड है, एट्टी टू एट्टी फाइव परसेंट, अंदर कुछ नहीं है। अब जब ये रिपोर्ट आई, इसको शुरू में ही इज्जत मिलनी शुरू हो गई, क्योंकि hindenburg research, और इज्जत मिली थी पहले बड़े बड़े इन्वेस्टर से, एफ आई आई के थ्रू, म्यूचुअल फंड के थ्रू। हालांकि बहुत सारे म्यूचुअल फंड Adani Group पैसा लगाते नहीं है, लेकिन ओवरऑल ग्लोबल लेवल पे एक्सेप्टेंस मिलने लग गई। अमेरिका के बड़े बड़े इन्वेस्टर्स ने भी इस चीज़ को कहना शुरू कर दिया कि हिंडनबर्ग जब भी आता है, हमारा अदानी के साथ कुछ खिलाफ नहीं है, लेकिन हिंडनबर्ग जब भी कोई रिसर्च लेके आता है वो factually most of the times, most of the times क्या ज़्यादातर लेवल पे सही होती है, उसको सीरियसली लेना चाहिए। जब ये बातें आने लग गई अक्रॉस द ग्लोब, तब इस चीज़ को थोड़ा रिटेल लेवल पे भी सीरियसली लेना शुरू कर दिया गया। और जैसे ही ये सब चीज़ें इकट्ठी हुई, स्टॉक का price lower circuit, lower circuit. Adani group की सात लिस्टेड कंपनीज हैं और सातों की वॉट लग रखी है। इसके अलावा अदानी की कुछ प्राइवेट कंपनीज भी हैं जो कि एक चक्रव्यूह का पार्ट बनती है, जिसके बारे में आगे चल के हम बात करेंगे। लेकिन ये पूरा का पूरा किस्सा 24 जनवरी 2023 को शुरू हो चुका था। लेकिन हिंडनबर्ग अदानी के पीछे क्यों है? देखिए पॉइंट इज़ कि इससे पहले सत्रह कंपनी, जैसे पहले बताया सेवनटीन कंपनीज के पीछे जा चुकी है और उनसे शॉर्टिंग करके पैसा कमा चुकी है। जिसमें एक निकोला करके कंपनी थी जिसका ओवरऑल मार्केट कैपिटलाइजेशन ग्यारह हज़ार करोड़ रुपये ही था, लेकिन उसको इतना एक्सपोज किया हिंडनबर्ग ने कि उस कंपनी के जो चेयरमैन थे उनको रिजाइन करना पड़ा। इसके अलावा ब्लूम एनर्जी नाम की एक कंपनी थी, वो भी अमेरिका की कंपनी थी, उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन चालीस हज़ार करोड़ रुपए था, उसको भी एक्सपोज किया, वो भी आज की तारीख में उसका शेयर प्राइस रद्दी के भाव बिक रहा है। ऑस्ट्रेलिया की कुछ कंपनीज थी जिसका शेयर प्राइस 2.78 डॉलर्स हुआ करता था, 0.28 डॉलर्स पे बैठा हुआ है। अमेरिका भी कुछ कंपनी थी, चाइना, हांगकांग की कुछ कंपनीज थी। ये सब कुछ इनका पास्ट है। हिंडनबर्ग का ये एक रूटीन है। उनका काम क्या होता है? उनका काम होता है कि रेगुलरली चेक करना कि अक्रॉस द ग्लोब जितने भी stock market हैं, चाहे बड़ा कंट्री है या छोटा कंट्री है, उस कंट्रीज़ की जो भी कंपनी सामने आती है उनको एनालाइज करना, देखना कि ये इन्फ्लेटेड शेयर प्राइस तो नहीं है, क्या इसमें कुछ अकाउंटिंग फ्रॉड तो नहीं चल रहा, क्या जो ये कह रहे हैं वो सच में वैसा ही है। ये घुसते हैं अंदर, जो सारी की सारी चीज़ें पब्लिकली अवेलेबल होती हैं उसी से ही, मतलब ऐसा नहीं है कि इनके पास कुछ अलग से रिसर्च होती है, कुछ इंट्रिंसिक अंदर की बातें होती हैं, नथिंग लाइक दैट। ये जो पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसी को बार बार अच्छे तरीके से खंगालने की कोशिश करते हैं और जब भी कोई ऐसी कंपनी सामने आ जाती है उसको पकड़ के उसकी शॉर्ट सेलिंग शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि ये है हमारी रिपोर्ट। इस अदानी के केस में उन्होंने 106 पेज की रिपोर्ट मार्केट में निकाली है, पब्लिक डोमेन में अवेलेबल कर दी है, कह दिया है कि पढ़ लीजिए। अदानी ग्रुप कह रहा है कि हम आपको इसमें चैलेंज करेंगे, हम कोर्ट में जाएंगे, सू करेंगे आपको। वो भी यही कह रहे हैं कि हाँ जी आइए बिंदास आइए, हमें अपनी रिसर्च पे पूरा तरीके से कॉन्फिडेंस है, we know what we are doing, we are talking about facts and that is where we stand. लेकिन यहाँ पे अभी कश्मकश खत्म नहीं होती। हिंडनबर्ग का कहना है कि ये जो अदानी है ना, ये कोई कंपनी या ग्रुप नहीं है, ये एक चक्रव्यूह है। इनका काम है स्टॉक प्राइस को मैनिपुलेट करना, पंप करना, स्टॉक को आगे लेके जाना। इसके लिए उन्होंने पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम, एक सिस्टम क्रिएट कर रखा है, उसके जरिए ये पैसा करते हैं। इनकी कुछ प्राइवेट कंपनीज हैं, इनकी कुछ लिस्टेड कंपनीज हैं, इनकी कुछ शेल कंपनीज हैं जो कि इंडिया से बाहर है। इन तीन चार कंपनी टाइप्स को इकट्ठे रखा जाता है और पैसे की मैनिपुलेशन की जाती है, कहीं से कर्जा लिया जाता है जो कि अच्छा खासा है, जाके जिसके शॉर्ट्स हम ऑलरेडी काफ़ी बार कर चुके हैं। अब hindenburg research report के मुताबिक सबसे पहले बात शुरू होती है इन प्राइवेट कंपनी से। अदानी ग्रुप के नाम पे कुछ प्राइवेट कंपनीज हैं। प्राइवेट कंपनी का मतलब है जो कंपनी stock market पे लिस्टेड नहीं है, इनकी कोई इंफॉर्मेशन, इनका रेवेन्यू, इनके प्रॉफिट्स, इनकी मैनेजमेंट, इनकी कोई भी detail information, balance sheet, cash flow, income statement कुछ भी आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ये प्राइवेट कंपनीज हैं, जैसे हमारी कंपनी है। Anything which is not listed in stock market is a private company. ऐसी बहुत सी प्राइवेट कंपनीज अदानी ने बना रखी हैं, अदानी ग्रुप ने बना रखी हैं, जिनका काम है अदानी ग्रुप की वो सात कंपनीज के साथ बिजनेस करना जो stock market पे लिस्टेड है। अब एज पर दिस रिपोर्ट Adani group की जो ये सात लिस्टेड कंपनी है, ये इनको as a vendor, as a partner एक तरह से अपना खर्चा दिखाती हैं, इनसे बिल लेती हैं, इनसे जो भी पैसा काम करवाती हैं, काम करवाती हैं या नहीं करवाती हैं, एक्चुअल में फेक इनवॉइस है या सही इनवॉइस है, लेकिन ये सारा का सारा पैसा जो कि शायद बैंकों से लिया गया है, इन्वेस्टर्स से लिया गया है, जब इनके पास पहुंचता है, ये पहुंचता है इन प्राइवेट कंपनीज के पास। ये प्राइवेट कंपनीज आगे चल के इसी पैसे को मॉरिशस में, इंडिया से बाहर मॉरिशस और ऐसे कई देश हैं जहाँ पे टैक्स हेवन्स बने हुए हैं, जहाँ पे आपको टैक्स नहीं देना पड़ता, आप कंपनी बनाइए और बिंदास बैठिए, वहाँ पे किसी को कुछ पूछने की जरूरत नहीं है। इंडिया के सेबी और आरबीआई के अंडर आप आएंगे नहीं। वो कंपनीज मॉरिशस में क्रिएट की जाती हैं, वो शेल कंपनीज होती हैं, उनका काम कुछ नहीं होता है, सिर्फ नाम होता है। इन शेल कंपनीज के पास ये पैसा प्राइवेट कंपनीज के रास्ते पहुंचता है। अब ये जो मॉरिशस में बड़ी बड़ी कंपनियां बन जाती हैं जिनके पास पैसा आया है, Adani Group से शुरुआत हुआ था जो कि लिस्टेड कंपनी से पैसा निकला था, प्राइवेट कंपनी के रास्ते ये शेल कंपनी के पास पहुंचा जो कि मॉरिशस में है। मॉरिशस में ये जो कंपनियां हैं ये अब पैसा लगाती हैं Adani Group के शेयर्स में, खरीदती हैं उनके शेयर्स को, एक इनका इक्विटी लेती हैं, इनका स्टेक लेती हैं। दुनिया को लगता है कि अरे यार बड़ी बड़ी कंपनियां देश के बाहर जो हैं Adani Group में पैसा लगा रही हैं, अरे लेकिन ये पैसा तो Adani Group से ही गया था जो कि कर्जे से लिया गया था या किसी और तरीके से लिया गया था। इनका खुद का कमाया हुआ पैसा बहुत लिमिटेड होता है। और इसके साथ साथ ये एक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हैं जिसको कहते हैं स्टॉक पार्किंग। अब हिंडनबर्ग के हिसाब से स्टॉक पार्किंग इसमें यूज़ किया जा रहा है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि Adani Group की लिस्टेड कंपनी मॉरिशस की कंपनीज को अपने शेयर बेचती हैं इस वादे के साथ कि आगे चल के एक प्राइस पे जाके ये उनसे ये शेयर्स वापस खरीद लेंगी। इस स्टॉक पार्किंग के कॉन्सेप्ट को इस पूरे इकोसिस्टम में बहुत आसानी तरीके से, बहुत धड़ल्ले से इस्तेमाल किया जा रहा है। अब जैसे जैसे ये बाहर की बड़ी बड़ी कंपनियां शेयर प्राइस खरीद, शेयर्स को खरीदती हैं तो लोगों को लगता है कि अरे डिमांड बढ़ रही है। ओवर पीरियड ऑफ टाइम इसका शेयर इन्फ्लेट होना शुरू कर देता है और ये सारी की सारी जो इन्फ्लेशन शुरू हुई है स्टॉक प्राइस में Adani Group के लिस्टेड कंपनीज, वो पिछले तीन साल में हुई है और टोटल हंड्रेड बिलियन डॉलर्स की ओवरऑल मूवमेंट है। एक्चुअली इससे भी ज़्यादा हो चुका है। बट पॉइंट इज़ कि ये सारा का सारा एक मैनिपुलेटेड पंप एंड डंप सुना होगा, यहाँ पे पंपिंग हो रही, डंपिंग नहीं हो रही। डंपिंग तो अब हिंडनबर्ग कर रहा है, बट पॉइंट इज कि यहाँ पे सिर्फ पंप किया जाता है स्टॉक को बार बार खरीद के और चार अलग अलग लेवल्स पे उसको लेके जाया जाता है, again as per Hindenburg research report. और इनका इंट्रिंसिक वैल्यू फंडामेंटली कंपनीज उतनी स्ट्रांग नहीं है, उतना पीई नहीं इनका बनता जितना एक्चुअल मार्केट में दिख रहा है। और हाँ, इन सब कंपनीज को मैनेज करते पता कौन है? Gautam Adani के भाई विनोद अदानी। अब जो ये कंपनियां स्टॉक पार्किंग करती हैं इनको स्टॉक पार्किंग एंटिटीज कहा जाता है। इसमें बहुत सारे नाम हैं। फॉर एग्जांपल मोंटेरोसा इन्वेस्टमेंट होल्डिंग करके कंपनी है जिसके पास छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए के शेयर्स हैं Adani Group के। और ये ऐसी कंपनीज हैं जिनके पास किसी और कंपनी के शेयर बहुत लिमिटेड होते हैं। मतलब ऐसा करके कई बार तो ऐसा भी होता है कि सेबी के कई रूल्स, मतलब एक शेयर होल्डिंग पैटर्न का रूल होता है जिसमें एक सेवेंटी फाइव परसेंट का एक लिमिट होता है, एक ट्वेंटी फाइव परसेंट का लिमिट होता है। मतलब एक प्रमोटर एट मैक्स सेवेंटी फाइव परसेंट अपनी कंपनी के शेयर्स को होल्ड कर देता है। और बहुत सारे केसेस में, ज़्यादातर केसेस में अगर आप देखेंगे ध्यान से तो Adani Group ये नंबर को ऑलमोस्ट ब्रीच करने के कगार पे है। बहुत सारे लेवल्स पे ये कंपनीज के बाकी जो पच्चीस परसेंट है उसमें एफ पी आईज में ऐसी शेल कंपनीज के पास होल्डिंग है। इसके अलावा फॉर एग्जांपल एलारा कैपिटल है जो कि Adani Group के थ्री बिलियन डॉलर्स के शेयर को होल्ड करती है। और एलारा कैपिटल का अगर खुद का पोर्टफोलियो देखेंगे ना, उसमें नाइन्टी नाइन परसेंट शेयर्स सिर्फ Adani Group के कंपनीज के हैं। मतलब ऐसी एक कंपनी है जो कि बाहर की है और उसमें Adani Group के ऑलमोस्ट 99 मतलब 100% शेयर उसमें Adani Group के ही लगा रखे हैं, मतलब आप समझ रहे हैं ना। फिर है न्यू लियाना इन्वेस्टमेंट होल्डिंग्स। अब ये कंपनी के पास 420 मिलियन डॉलर्स के इन्वेस्टमेंट्स हैं, उसमें से 95% अदानी ग्रीन की होल्डिंग है। फिर है ओपल इन्वेस्टमेंट। अब ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है ना, इसके पास अदानी पावर का 4.69% शेयर है, मतलब 4.69% ऑफ अदानी पावर इस इन्वेस्टमेंट होल्डिंग के पास है। आप उसका खुद का पोर्टफोलियो अलग मुद्दा है, एक पर्टिकुलर कंपनी के पास जो बाहर की है उसके पास 5% शेयर, ऑलमोस्ट 5% शेयर। अब जब एक कंपनी के पास या कुछ ऐसी शेल कंपनीज के पास, अम, शेयर होल्डिंग होगा और वो शेयर होल्डिंग ऑलमोस्ट 100% ही होगा एक ही कंपनी का या एक group का, तो it's not very difficult to understand कि ये बनाया गया है, एक, एक सिस्टम क्रिएट किया गया है। ऐसा एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर से अगर आप पूछोगे, अगर आप बड़े एच एन आईज़ की बात करोगे या एफ पी आईज़ की या डी आई आईज़ की बात भी करोगे, तो उनके केसेस में उनका एक पोर्टफोलियो होता है टू मेक श्योर कि एटलीस्ट मैं अगर फंसूँ ना फंसूँ, कि अगर कोई एक जगह एक सेक्टर में पैसा लगा दूं या एक स्टॉक में, ऐसा सोच ही नहीं सकते हैं। अरे एक रिटेल इन्वेस्टर नहीं सोच सकता है, उसके पास भी कम से कम 5 या 6 या 8 या 10 स्टॉक्स होते हैं टू मेक श्योर कि रिस्क मिटिगेशन हो। जब ऐसी कंपनीज खड़ी होती हैं जो कि पहली बात तो बाहर की हैं और स्पेशली it's okay to के बाहर की हैं, बट उनके पास 99% शेयर Adani Group के हैं। सो ये जो कंपनीज के पास पैसा पहुंचा है वो घुमा फिरा के Adani Group की लिस्टेड कंपनीज के से शुरू हुआ, प्राइवेट कंपनी के पास पहुंचा और एक्चुअल उनके पास पहुंचा और फिर वापस उन्होंने Adani Group की कंपनी में लगा दिया ताकि शेयर प्राइस ऊपर जाए और बाकी के लोग देखें कि अरे यार इसकी डिमांड बढ़ रही है, इसका शेयर बढ़ रहा है, खरीद लो। So this is the artificial manipulation as per Hindenburg research report that is being created. Fundamentally company कुछ खास नहीं है जिसकी वजह से स्टॉक प्राइस नहीं मूव हो रहा। स्टॉक प्राइस मूव होने का तरीका ये है, ये रहा है। और जब अब सब सामने आया है तो लोगों को एक्सेप्टेंस दी है इस रिपोर्ट को और उन्होंने समझ लिया है कि हाँ जी, इंडिया में ना कोई बताना चाहिए। हम बहुत सारे वीडियोस हमने किए, बहुत सारे लोगों ने किया, काफ़ी लोग धीरे से बोल रहे थे यार Adani Group कभी भी निकल सकता है, सबको पता था। लेकिन जैसे ही ये रिपोर्ट सामने आई बाहर गांव की, अमेरिका की, तो ने कहा अरे यार ये तो सही कह रहे होंगे, इनकी बात मान लेते। अरे जब इंडियन कह रहे थे तब मान लेते, बट नॉनदलेस अब इस रिपोर्ट की मान के बड़े-बड़े लोग भाग गए हैं, रिटेल इन्वेस्टर भाग गए हैं और अभी पता नहीं किसका एंड पॉइंट क्या होगा, क्योंकि रोज़ इनके लोअर सर्किट लग रहे हैं। We don't know कि ख़त्म कहाँ पे होगा। एज पर हिंडनबर्ग 80 टू 85% ये ओवर वैल्यूड थी, मतलब कि इनका शेयर प्राइस अगर 2000 रुपये का था तो 1600 रुपये निकल जाएंगे, चार सौ साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर प्राइस रह जाएगा और जिसने भी पैसे लगा रखे हैं वॉट लग जाएगी। एनीवे अभी के लिए इतना ही। और वीडियोस भी we are gonna create Adani Group के बारे में। ये हिंडनबर्ग और Adani Group ने मार्केट को हिला दिया है, निफ्टी को हिला दिया है, इन्वेस्टर को हिला दिया है, हर तरह के तबके को हिला दिया है। बात ही सिर्फ ये हो रही है, न्यूज़ चैनल पे और कुछ है नहीं, यूट्यूब पे कुछ है नहीं। This was our first video on this, will try and come back with others. आप भी बता सकते हैं कि हिंडनबर्ग और अदानी के बीच में आप क्या जानना चाहते हैं। Will come back and get it for you. Thank you so much video देखने के लिए। Bye bye.